नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं और आज हम देखने वाले हैं कि आपके कौन से अच्छे कर्म हैं और आपके जो अच्छे कर्म हैं उसका फल आपको कब तक मिलेगा। ठीक है, जनरल रीडिंग है, सो हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं हो सकती। जितना आपके साथ रेजोनेट हो रहा है उतना ही आपको रखना है, बाकी का छोड़ देना है। आप यहाँ तक आए हो तो आपको डेफिनेटली कोई ना कोई गाइडेंस मिलने वाली है, इसलिए आप यहाँ आए हो। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग कि कौन से अच्छे कर्म आपने किए हैं और आपको उसका क्या फल मिलने वाला है और कब तक मिलने वाला है। आपको उस भगवान के ऊपर, उस शक्ति के ऊपर विश्वास रखना है कि जिस भी शक्ति को आप मानते हो, जिस भी ईश्वर को, भगवान को आप मानते हो, वो भगवान आपको आपके अच्छे karmo ka fal जरूर जरूर देंगे। यहाँ पर कुछ भी खाली नहीं जाता है, जो आप दोगे वही आपको मिलेगा। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ओके, तो ये एक कलेक्टिव रीडिंग है, देखते हैं क्या कुछ आता है यहाँ पर। जो मुझे आएगा मैं आपको बताऊंगी। ठीक है, ओके, तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। आप अपने भगवान को प्रे कीजिएगा, जिस भी भगवान को आप मानते हो। ओके गाइस, मुझे यहाँ पर कुछ लोग ऐसे दिखाई दे रहे हैं कि हो सकता है ये आपका कोई पास्ट लाइफ ही कर्मा हो। ठीक है, कुछ पिछले जन्म में भी आपने बहुत अच्छे कर्म किए हैं, सिर्फ इसी जन्म में नहीं। ये आपकी जो सोल है ना, वो ही बहुत ज्यादा ग्रेट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। ओके गाइस, मुझे यहाँ पर कुछ लोग ऐसे दिखाई दे रहे हैं कि आपकी राशि टोरस हो सकती है, आपकी राशि कैप्रिकॉन हो सकती है या स्कॉर्पियो भी हो सकती है, और कुछ लोग कैंसर राशि भी आपकी हो सकती है। ठीक है, ओके, यम अक्षर से किसी का नाम यहाँ पर शुरू हो सकता है, डब्ल्यू से शुरू हो सकता है, ये आपके नाम का पहला आखिरी अक्षर हो सकता है, सरनेम का अक्षर हो सकता है। वी अक्षर भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यल दिखाई दे रहा है, नंबर सेवन बहुत स्ट्रांग यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ओके, तो कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपने कोई ऐसा कर्म किया है कि जिससे जैसे कि उस इंसान को इतनी ज्यादा हेल्प मिली है, वो कोई भी इंसान हो सकता है और हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी। ओके गाइस, मुझे यहाँ पर बहुत ऐसी ब्लैक एनर्जी आ रही है, आप खुद भी देख रहे हो कि इस फ्लेम से चली गई। देखो मैंने बात की तो चली गई, कोई नहीं चाहता कि मैं बोलूं, ठीक है, कोई ऐसी शक्ति है जो नहीं चाहती कि मैं यहाँ पर ये बोलूं कि आपके ऊपर किसी की बुरी नजर है, और उन लोगों ने हमेशा ही आपका बुरा चाहा है। ठीक है, लेकिन ये आपके जो पास्ट लाइफ के कर्मा है या इस जन्म के भी जो कर्मा है, इन कर्मों ने ही आपको बचाया है। या अगर अभी तक ऐसा नहीं हुआ है तो आने वाले समय में अगर किसी की भी बुरी नजर आपके ऊपर लगेगी तो ये आपके अच्छे कर्म ही होंगे जो आप उसमें से तर जाओगे, आप उसमें से सेफ्टी, ठीक है, सुरक्षित बाहर निकलोगे।
किसी की बुरी नज़र का आपके ऊपर असर नहीं होगा, ये आपके कर्मों का ही असर है, आपके अच्छे कर्मों का ये फल है। गाइस मुझे यहाँ पर कुछ लोग ऐसे दिखाई दे रहे कि हो सकता है, जैसे कि मैंने पहले स्टार्टिंग में बोला कि ये आपका पास्ट लाइफ की, ये आपका पास्ट लाइफ भी कर्मा हो सकता है, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपने पिछले जन्म में भी इतने अच्छे कर्म किए हैं, ये जो आपकी सोल ही है ना वो ही बहुत स्पिरिचुअल है, बहुत ही ज्यादा जबरदस्त। तो कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपने कुछ ऐसे लोग आपके आसपास हो सकते हैं, आपके रिश्तेदार हो सकते हैं, आपके घर परिवार में कोई ऐसा हो सकता है जिनको आपने इतनी ज्यादा हेल्प की कि हर वक्त उन लोगों को आपने मुसीबत से बचाया है। ये आपका अच्छा कर्म मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपने हमेशा ही दूसरों की हेल्प करने में अपने आप को बहुत ज्यादा धन्य, मतलब आपको बहुत खुशी मिलती है। आप दूसरों की जब हेल्प करते हो, जो कोई भी किसी को भी अगर आप संकट में देखते हो ना, आपका मन बहुत विचलित हो जाता है, आपको दूसरों का दुख देखा नहीं जाता। और जब ये दूसरों का दुख आप देख नहीं सकते तो आप भाग जाते हो दौड़कर कि बस उसकी हेल्प करनी है। और इस जो हेल्प करने के चक्कर में आपने पता नहीं खुद का कितनी बार नुकसान किया है, आपने हमेशा ही सैक्रिफाइस किया है। बहुत ऐसी एनर्जी है यहाँ पर कि आपने सैक्रिफाइस किया है, बहुत ऐसी चीज़ों को आपने दूसरों के लिए छोड़ दिया है। जैसे कि अगर आपके घर परिवार में भी अगर छोटी बहन को, बड़े भाई को, किसी को कोई चीज़ पसंद आई तो आपने दे दी कि हाँ ठीक है तू रख ले, मतलब वो चीज़ आपको भी पसंद थी ना, फिर भी आपने उन लोगों को दे दी। मैं एक बात आपको बता देती हूँ कि जहां पर, ठीक है, ध्यान से सुनना इस बात को, कि जहां पर लोग दूसरों के बातों पर, दूसरों की चीजों पर या दूसरों की संपत्ति पर अपना हक जताने की कोशिश करते हैं या दूसरों को भी अपना बनाने की कोशिश करते हैं उसकी संपत्ति को, प्रॉपर्टी को, ठीक है, तब महाभारत शुरू होता है। और जब इंसान अपने हक को भी, मतलब आपका हक है उस चीज पर, ठीक है, आपका पैसा, आपकी मेहनत, जिस चीज पर आपका हक है लेकिन आपने वो दूसरों को दिया है, और वह रामायण शुरू होता है। तो आपको फर्क दिख रहा है आपके अंदर। जो लोग दूसरों की चीजों को लूटने की कोशिश करते हैं वो दुशासन होते हैं, दुर्योधन होते हैं, ठीक है। और जो लोग अपने हक की चीजों को भी दूसरों को दान करते हैं या दूसरों की खुशी के लिए अपनी चीजों को भी सैक्रिफाइस कर देते हैं, वो राम होते हैं। तो ये आप में एक राम बसते हैं। तो आप एक राम जैसे हो जहां पर इंसान ने हमेशा दूसरों के बारे में सोचा है। यहाँ पर कुछ लोगों का नाम यस से शुरू हो सकता है, वाई से शुरू हो सकता है, ठीक है। गाइस मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि कोई लोग, हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन कोई तो ऐसा है यहाँ पर कि जिसको हमेशा ही बहुत ज़्यादा दुख से निकलना पड़ा है, आपने बहुत दुख सहा है अपनी ज़िंदगी में। और मैं एक बात आपको बता दूं कि देखो, चाहे जितने भी आपके ऊपर दुख के प्रसंग आए हो, ठीक है, कितनी भी दुख की घड़ियां आपके ऊपर आई है, लेकिन आप हिम्मत तो नहीं हारे हो ना।
आपको एक हिम्मत रही है और तभी आप उस दर्द से, उस पेन से अपने आप को निकाल पा रहे हो। या अभी भी अगर आप उस दर्द में हैं तो आप एक हिम्मत है ना आपके अंदर कि आप उस दर्द को सह पा रहे हो। तो यही तो आपके अच्छे कर्म हैं कि आप बिखर नहीं रहे हो, आप पूरी हिम्मत के साथ उसका मुकाबला कर रहे हो, उसको फेस कर रहे हो। जो कुछ भी आपके ज़िंदगी में बुरा वक्त चल रहा है, अगर अभी भी बुरा वक्त चल रहा है तो आप उसको भी फेस कर रहे हो। तो यही आपका गुड कर्मा का फल है कि आप उस जो आपके ज़िंदगी में बुरा वक्त आता है तो आपको आपको फेस करने की शक्ति है, ठीक है। नहीं तो देखो दुनिया में कैसा चल रहा है, किसी के ऊपर बहुत बुरा समय आता है, लोग झेल नहीं पाते हैं, लोग हिम्मत हार जाते हैं, कितनों कितने लोग तो जान दे देते हैं, सह ही नहीं पाते हैं। उनके अंदर ना वो शक्ति होती है ना वो धैर्य होता है कि अच्छे दिन आएंगे। तो ये आपका जो धैर्य है, ये आपकी जो शक्ति है कि आप इस दर्द से निकल पा रहे हो, ठीक है, आप इस दर्द को सह पा रहे हो, तो ये शक्ति उसी भगवान ने दी है आपको। और ये ये शक्ति देना ये आपके अच्छे कर्मों का ही फल है, ठीक है। अच्छे कर्म आप कर रहे हो, इसका मतलब ऐसा तो नहीं है कि आपकी जिंदगी में सब कुछ अच्छा ही होगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। बुरा वक्त भी आएगा, लेकिन आप उसे बुरे वक्त में, लेकिन जब आप उस बुरे वक्त में रहोगे तो भगवान आपको अपनी उंगली पकड़कर उस बुरे वक्त से बाहर निकालेंगे। और अगर अभी भी आप बुरे वक्त में हो तो ईश्वर खुद आपकी उंगली पकड़कर आपको उस बुरे वक्त से बाहर निकाल रहे हैं। विश्वास करो उस शक्ति पर, उस ईश्वर पर। चमत्कार होते हैं जीवन में, मैजिकल ऐसा कुछ घटित होगा। अगर आप किसी ऐसे फेज से गुजर रहे हो कि जहां पर बहुत मुश्किल हो रहा है आपको, चाहे फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो, चाहे रिश्तों में तनाव हो, चाहे जो भी हो, चमत्कार होते हैं जीवन में। और चमत्कार कैसे होगा? यह आपके अच्छे कर्मों का फल है कि आपके जीवन में चमत्कार होगा और सब कुछ बदल जाएगा, अचानक सब कुछ बदल जाएगा। आपको मतलब एक पल आपको विश्वास नहीं होगा कि यार सब कुछ बिगड़ गया था मेरे लाइफ में और अचानक सब कुछ चेंज, सब कुछ बदल गया। मतलब जैसे कि अगर आप घर खरीद नहीं पा रहे तो ऐसी कुछ ऐसी कुछ व्यवस्था कर देंगे ईश्वर कि आपका घर हो जाएगा। अगर आपकी शादी नहीं हो रही तो, तो ऐसे कुछ जादू हो जाएगा कि आपके बहुत अच्छे घर में शादी हो जाएगी। यही तो आपके अच्छे कर्मों का फल है। और यहाँ पर मुझे कुछ लोग ऐसे दिखाई दे रहे कि आप किसी का अगर इंतजार है आपको, मे बी कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी के साथ रिलेशन बनाया, बहुत इंतजार कर रहे हो उस इंसान का, लेकिन आपको वो जो आपका इंतजार है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। यहाँ पर टोरस राशि के भी बहुत लोग मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है गाइस। तो ये इंतजार खत्म हो जाएगा। अब आपके जो अच्छे कर्म है ना, उसका फल आपको मिल रहा है कि आपके जीवन में जो कुछ भी बुरा वक्त चल रहा है वो अगर देखो, अगर चार साल का बुरा वक्त है तो वो दो साल में ही गुजर जाएगा। ये आपके अच्छे कर्मों का फल है।
देखो, जिंदगी में कभी-कभी कुछ बुरी घटनाएं घटित होती हैं, लेकिन भगवान आपको कुछ सिखाना चाहता है, भगवान उसके थ्रू आपको बहुत लेसन देना चाहता है। अगर आपको लगता है कि मैं तो कितना अच्छा हूँ, मैं तो कितनी अच्छी हूँ, मैं तो कभी भी किसी का बुरा नहीं करती हूँ, सब कुछ मंजूर है, आप नहीं करते हो किसी का बुरा और आपके साथ बुरा होना भी नहीं चाहिए, लेकिन अगर कुछ बुरा होगा ही नहीं तो आप लेसन कैसे सीखोगे? लेसन सीखने के लिए तो आपको बुरी चीज़ों को फेस करना पड़ेगा। और जब तक आप अग्नि में, देखो एक सोना होता है ना, उसको अग्नि में जलाना पड़ता है, तब जाके उसका गहना बनता है, अलंकार बनता है। तो ईश्वर खुद आपको अलंकार बनाना चाहते हैं, गहना बनाना चाहते हैं आपका, तभी भगवान, तभी ईश्वर आपको ये दुख देते हैं ताकि आप लेसन सीख सको और आपकी जो ग्रोथ हो जाए और आपकी जो सोल है वो ग्रोथ कर सके, ठीक है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ ठीक नहीं हो रहा आपके लाइफ में, तो ये भगवान ही आपको सब कुछ दे रहे हैं। अब इसमें से बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, डरो मत, चिंता मत करो कि आपके लाइफ में कुछ बुरा चल रहा है। गाइस, मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि आपने ऐसे ऐसे लोगों का भला किया है जिन, जिनके कोई, मतलब मैं अब क्या बोलूँ कि जिनकी, क्या बोल सकते हैं उसको हिंदी में, <laughs> मुझे हिंदी नहीं आती इतनी, आ, काबिलियत नहीं है, ठीक है। मतलब ऐसे ऐसे लोग जिनको रिश्ते क्या है पता नहीं है, जिनको अच्छाई क्या है पता नहीं है, ऐसे ऐसे लोगों का आपने भला कर दिया कि जो उसके काबिल भी नहीं थे, ठीक है। और आपको उल्टा ब्लेम ही किया उन लोगों ने, आपने उन लोगों का भला किया, वो कोई भी हो सकता है, दोस्त हो सकते हैं, रिश्तेदार हो सकते हैं, फ्रेंड्स हो सकते हैं, हमेशा आपने दूसरों का भला किया और उल्टा वो लोग आपके पीठ पीछे आपकी ही बुराई करते रहे, तो आप बहुत दुखी हो गए कि यार मैंने इतना अच्छा किया इसका, मैंने इसको हेल्प की, वो चाहे कोई भी काम हो, और ये मेरे ही पीठ पीछे मेरा ही बुरा सोचता है या मेरे ही बारे में गलत बातें करता है, तो आपको बहुत दुख हुआ है। गाइस, मैं बता दूं कि ये जो लोग हैं, देखो आज आपकी वो बुराई कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन लोग इनके ऊपर विश्वास नहीं करेंगे, क्योंकि ईश्वर जो भगवान होते हैं, और आपको डरना ही क्यों है ऐसे लोगों से, और आपको ऐसे लोगों के बारे में सोचना ही क्यों है। देखो लोग तो कुछ कहेंगे ही, कुछ तो लोग कहेंगे, हमें उनके बारे में नहीं सोचना है। हमें अपने काम के ऊपर, हमें अपने जो कुछ भी हम करना चाहते हैं अपने ज़िंदगी में, उसके ऊपर हमें पूरा पूरा फोकस करना है, बस यही करना है आपको। और वो ईश्वर आपके अच्छे कर्मों का फल आपको ज़रूर देंगे। आज जो लोग आपके ऊपर हंस रहे हैं, कल वो लोग दांतों तले उंगलियां दबाएंगे। इतनी ज़्यादा आप अपने लाइफ में ग्रोथ कर पाओगे, वो चाहे फाइनेंशियली हो चाहे स्पिरिचुअली हो, हर चीज़ में आप उनसे बेटर होंगे। तो यही तो है आपका गुड कर्मा, यही तो फल मिलने वाला है आपके अच्छे कर्मों का, कि दुश्मन भी बस हक्का बक्का रह जाएंगे, देखते रह जाएंगे कि ये क्या हो गया, कैसे हो गया। मतलब आज अगर आपके पास पैसा नहीं है तो लोग हंसते हैं, होते हैं कोई लोग ऐसे समाज में कि जो जो गरीबी को हंसते हैं, ठीक है। आज अगर आपके पास पैसा नहीं है, अगर आज आप उनके जैसे लाइफ नहीं जी पा रहे हो, तो वो लोग हंसते हैं आपके पीठ पीछे कि अरे ये क्या करेगा, ये क्या खरीदेगा, ये क्या ले पाएगा। मतलब अगर आपको कार खरीदने का मन कर रहा है, अगर आपने कभी बोल दिया कि मुझे कार अच्छी लगती है, बस बोल दो ऐसा, बस आपने ऐसा बोल दिया कि बस आपके बारे में बातें बनाना शुरू की, ये क्या कार खरीदेगा, इसकी साइकिल खरीदने की, कुछ भी, अब मैं क्या बोलूँ ऐसे शब्द, ठीक है। तो ये जो लोगों ने आपका अपमान किया है, देखो गाइस मैं एक और बात बता देती हूँ कि जब तक आपको लोग दुख नहीं देंगे ना, तब तक आपका अच्छा भी नहीं होगा। मैं क्यों बोल रही हूँ ऐसा? ईश्वर देखते हैं, परमात्मा देखता है कि क्या क्या लोग आपके ऊपर जुल्म कर रहे हैं और अब आपके साथ क्या न्याय करना है, ये ईश्वर देखते हैं। तो कभी मत इस बात का अफसोस करो कि इसने मेरा इंसल्ट किया, इसने, इन लोगों ने मेरे ऊपर इतना हंसा, इस बात का आप मत सोचो। आप सिर्फ ईश्वर के ऊपर छोड़ दो कि भगवान अब आप देख लो ये मेरे साथ ऐसा ऐसा, भगवान को बोलो, किसी और को मत बोलो। भगवान को बोलो कि मेरे साथ ये हो रहा है और मुझे न्याय चाहिए, बस चाहिए मतलब चाहिए। तो गाइस मुझे यहाँ पर बहुत ऐसे लोग दिखाई दे रहे कि आपने बहुत अच्छे कर्म किए हैं, दूसरों की हेल्प बहुत ज़्यादा की है। अब ज़रूरी नहीं कि आपने दूसरों को हमेशा पैसा ही दिया हो, आपने कोई भी हेल्प की हो, किसी को, जैसे कि आ, कोई रास्ते पर अंधा चल रहा था, उसको नज़र नहीं आता है, आपने उसको रोड क्रॉस कर दिया। आ, कोई डॉग, ठीक है, रोटी के लिए तरस रहा था, आपने उसको रोटी दे दी। हर किसी के लिए अलग अलग बात हो सकती है, लेकिन आपने भला किया है, आपने दूसरों को हेल्प की है, आपने जो बेजुबान जानवर है उसको खाना दिया है। बहुत लोग मुझे यहाँ पर ऐसे दिखाई दे रहे कि इतना सब कुछ करने के बाद भी आपके जीवन में दुख है। मैं मानती हूँ इस बात को कि आपके जीवन में दुख है, क्योंकि यहाँ पर वैसी एनर्जी है, आपका दिल भी टूटा है, लोगों ने आपको बहुत ज़्यादा अंदर से तोड़ा है। लेकिन गाइस मैं एक बात बता दूं कि आप इसी दुख से आप इतने स्ट्रांग बनने वाले हो ना कि आपको खुद हैरानी होगी कि मैं दो साल पहले, तीन साल पहले कैसा इंसान था या थी और, और आज मैं कैसा इंसान हूँ। ये जब आप खुद आईने में देखोगे ना तो आप खुद हैरान रह जाओगे इस बात से। आपका कर्मा आपको बहुत कुछ देने वाला है। ईश्वर बहुत कुछ प्लानिंग और भी कर रहे हैं कि आपको क्या कुछ अच्छा मिल सकता है, ईश्वर आपको और क्या कुछ अच्छा दे सकते हैं। हम टैरो से भी जानेंगे, लेकिन मुझे यहाँ पर बहुत ऐसे ही लोग दिखाई दे रहे कि आपकी ज़िंदगी में एक फ्रेश न्यू स्टार्ट होने वाला है। यहाँ पर मुझे ऐसे लोग दिखाई दे रहे कि जो बहुत ही ज़्यादा दिल के अच्छे हैं, बहुत दयालु स्वभाव के हो आप, आपको तुरंत किसी के ऊपर भी दया आ जाती है। और ये जो शरीफ लोग होते हैं ना, ये क्या होता है कि आप किसी को ना नहीं बोलते हो। गाइस आपका जो मन है इतना ज़्यादा दयालु है कि आप किसी को भी ना नहीं बोलते हो। तो ये इस चक्कर में क्या होता है कि आप ऐसे ऐसे लोगों को हाँ बोल देते हो जो बहुत ही गए गुजरे हैं।
हम किसी की बात नहीं कर रहे, लेकिन आपके लाइफ में भी ऐसे लोग होंगे कि जो बहुत ज़्यादा गए गुजरे हैं, जिनकी कोई काबिलियत नहीं है, जो आपके दया के भी काबिल नहीं है। आप ऐसे ऐसे लोगों को भी हाँ बोल देते हो किसी भी चीज़ के लिए, क्योंकि आपका मन ही इतना दयालु है, आप किसी को ना नहीं बोल सकते हो। तो मैं एक बात बता दूं कि आपको ना बोलना सीखना होगा, सीख जाओ। कब तक खुद का नुकसान करते रहोगे आप, कब तक? ऐसे लोगों के लिए करो जो काबिल है, ऐसे लोगों के लिए ना करो जो जिनकी काबिलियत नहीं है। मैं एक बात बता दूं कि जिसका वक्त बुरा है आपको उसकी हेल्प करनी है, लेकिन जिसकी नीयत बुरी है ना उसकी हेल्प आपको नहीं करनी है। इतना बस आपको ध्यान में रखना है। ऐसे लोग आप उसकी हेल्प करोगे ना कोई फायदा नहीं होगा। तो सच में जिनको ज़रूरत है बस उन्हीं की हेल्प करो। और जो आज तक आपने ऐसे भी लोगों के लिए मदद की है ना, ऐसे ऐसे लोगों के साथ आपने अच्छा किया है जो इसके काबिल नहीं थे, तो इसका भी कर्मा आपको गुड कर्मा मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। देखो अब आएगा वक्त आपका, ठीक है। देखते हैं अब टैरो से क्या कुछ आता है। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो लाइक कर दो, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, जिन्होंने ऑलरेडी लाइक किया है, मैं कितनी बार आपको शुक्रिया बोलूं, ओ my God, बहुत बहुत धन्यवाद गाइस। जितना सपोर्ट मुझे आपने दिया है, मैं स्पीचलेस हूँ, मैं कुछ नहीं बोल सकती। इतना सपोर्ट आप लोगों ने मुझे दिया है, thank you, thank you, thank you. ठीक है, अब देखते हैं टैरो से कि आपके क्या कुछ आता है। देखते हैं कि कब तक मिलेगा आपको वो कर्मा, आपका गुड कर्मा का फल कब तक मिलेगा, क्या मिलेगा, सब कुछ जानेंगे। ठीक है, यहाँ पर कोई ऐसे लोग हैं क्या जो जहाँ पर बहुत हरियाली होती है, पहाड़ होते हैं, ऐसी जगह पर कोई रहता है क्या? यहाँ पर मुझे ऐसी एनर्जी बहुत ज़्यादा आ रही है गाइस, जैसे कि कोई पहाड़ों में रहता हो, कोई होगा यहाँ पर ऐसा। हम्म, ऐसा लग रहा है मुझे। ठीक है, देखते हैं। या ऐसे भी हो सकता है कि ऊंचाई से आपको डर लगता हो, हम्म, ऐसे भी एनर्जी है। या ऐसे भी हो सकता है कि किसी के लाइफ में टावर मोमेंट आया हो, बहुत ऐसी एनर्जी है। कोई ना कोई यहाँ पर ऐसा है कि जिनके लाइफ में टावर मोमेंट आया है, मे बी पिछले छः महीनों में, ठीक है, ऐसा हो सकता है। अगर ऐसा कोई है तो प्लीज़ कमेंट करना। देखते हैं टैरो से क्या आता है। सबसे पहला कार्ड टू ऑफ वॉन्ड्स। देखो गाइस, मैंने आपको कैंडल वैक्स में क्या बोला कि यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं कि आपने अपनी इच्छाओं को सैक्रिफाइस किया है। जो भी आपका मन करता था आप दूसरों को दे देते थे, मैंने बोला था ना कि आपके भाई बहन के साथ हो सकता है या रिश्तेदार, जो जिसको जो पसंद आया आपने हमेशा कहा कि भाई ले ले, तुझे ज़रूरत होगी इस बात की, चाहे वो कुछ भी हो। तो आपने हमेशा ही अपनी इच्छाओं के बारे में ना सोचकर आपने दूसरों की भलाई के बारे में सोचा, आपने दूसरों की इच्छाओं के बारे में सोचा। यह आपका गुड कर्मा है, ये रिवर्स आ चुका है। मतलब दूसरों के लिए हमेशा ही आपकी इच्छा पूर्ति होते होते रह गई है। हमेशा दूसरों के बारे में सोचते रहे, खुद के बारे में कभी सोचा ही नहीं। तो ये एक आपका गुड कर्मा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। राशि हो सकती है एरीज, leo, सैजिटेरियस। आप एक ऐसे इंसान मुझे दिखाई दे रहे हो कि जो बहुत गुस्से वाले हो सकते हो, ठीक है, लेकिन अब आपका गुस्सा बहुत शांत हो रहा है। पहले आप बहुत गुस्से वाले थे, ऐसे भी हो सकता है। और देखते हैं फाइव ऑफ वॉन्ड्स। देखो मैंने बोला ना कि लोग आपके पीछे ही पड़ जाते हैं। आप एक ऐसे इंसान हो जो बहुत ही ज़्यादा भोले भी हो सकते हो। लोग आपके साथ झगड़े करते हैं, आपको टारगेट करते हैं, सब मिलके आपको टारगेट करते होंगे। मे बी आपके कलीग हो सकते हैं, रिश्तेदार हो सकते हैं, पड़ोसी हो सकते हैं। उनको प्रॉब्लम क्या है? आपके अच्छाई से प्रॉब्लम है। आप जो इतने अच्छे हो, आप जो इतने सच्चे हो, इस दुनिया में सच्चे और अच्छे लोगों को लोग पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम है। आप जहां पर भी जाते हो आपकी सच्चाई और आपकी अच्छाई लोगों की आंखों में, क्या बोलते हैं उसको मराठी में, उसको बोलते कि डोळ्यात खोपते त्यांच्या। हम्म <laughs> ओ my गॉड, हिंदी में क्या बोलते हैं उसको, जलसी होती है उनको, बस यूं कहो तो जलसी होती है उनको देखकर। ओके, फाइव ऑफ वॉन्ड्स के जो वापस एरीज, leo, सैजिटेरियस, बहुत फायर हो सकती है आपके अंदर और इस फायर को आपको सही जगह पर लगाना है, ठीक है। अपने में भी आप में से कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बहुत जो गेम होते हैं ना, क्रिकेट वगैरह, फुटबॉल, ऐसे गेम या तो आपको पसंद है या तो आप इसमें बहुत कुछ अच्छा करियर कर सकते हो, क्योंकि आपके अंदर वो फायर है, वो बहुत जुनून है और उस जुनून को, उस फायर को आपको सही जगह पर लगाना चाहिए। अगर आपकी एज है ऐसी कि आप कुछ कर सकते हो तो आपको जाना चाहिए, क्योंकि आपके अंदर बहुत जुनून भरा है गाइस, ठीक है। और देखते हैं क्या आता है। ऐसा भी हो सकता है कि आपने दूसरों के झगड़े भी सुलझाए हैं। मे बी अगर दो लोग लड़ाई करें तो आप तुरंत भाग के जाते हो और उनको ना समझाते हो कि यार मत कर ऐसा, क्यों लड़ाई कर रहे हो। ऐसे भी लोग यहाँ पर हैं, ठीक है। यहाँ पर एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स आ चुका है डेफिनेटली गाइस। यहाँ पर सिर्फ वॉन्ड्स ही वॉन्ड्स क्यों आ रहे हैं? या तो यहाँ पर एरीज, leo, सैजिटेरियस वाले लोग बहुत ज्यादा तादाद में हैं, या तो आपके अंदर वो जुनून, इतना जुनून भरा है, इतनी फायर है आपके अंदर कि मैं क्या बोलूं।
ये सब वॉन्ड्स का कार्ड जो रिवर्स आ चुका है, आप क्या होता है आपके लाइफ में, क्या होता है कि आप कुछ करने के लिए जाते हो, ठीक है, कुछ नया शुरुआत करनी है, आप बड़े जोश में होते हो, बड़े जोश बड़े जोश के साथ कुछ काम करना शुरू कर देते हो और ऐन वक्त पर आपका काम बनते बनते बिगड़ जाता है। जो भी लोग यहाँ पर हैं, क्या आपने जिंदगी में बहुत बार ऐसा देखा है कि यार मैं ये करना चाहता हूँ लेकिन ये हो नहीं पा रहा है। जो कुछ भी काम आप अपने जीवन में करना चाहते हो तो आपका काम बनते बनते बिगड़ जाता है। ऐसा अगर आपके जीवन में होता है तो प्लीज कमेंट करना, ये आपकी एनर्जी है, ठीक है। तो ये जो काम आपके बनते बनते बिगड़ जाते थे, तो अब आपको वो गुड कर्मा क्या मिलेगा कि अब आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। वक्त भी बता दूंगी मैं आपको आखिरी में कि कब तक हो सकता है। पहले हम और कार्ड्स निकालेंगे, क्या आपको गुड कर्मा का जो फल है वो क्या मिलेगा, और देखते हैं। Definitely five of pentacles, good karma का फल क्या मिलेगा आपको? आपके फाइनेंशियल प्रॉब्लम सारे के सारे गायब होने वाले हैं। आपको ऐसा लगेगा कि ये कैसा जादू हो गया, ये कैसा मैजिक हो गया आपके जीवन में, कितने सारे प्रॉब्लम चल रहे थे और अचानक ही सारे प्रॉब्लम गायब, अचानक कहीं से ना कहीं से धन प्राप्ति के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये आपके गुड कर्मा का फल आपको मिलने वाला है कि आपके लाइफ में फाइनेंशियली तो आप अब स्ट्रगल नहीं करने वाले इसके आगे। ये कार्ड रिवर्स आ चुका है। फाइव फाइव ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी क्या बताती है कि आप बहुत ज्यादा सफर कर रहे हो अपने जीवन में। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से आपको बहुत ज्यादा दर्द सहना पड़ा है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके अपनों ने भी आपका साथ नहीं दिया है क्योंकि आपके पास पैसा नहीं था, और जब जब आपको जरूरत पड़ी तो किसी ने आपका साथ नहीं दिया, जबकि आपने उनके हर मुसीबत के वक्त में साथ दिया, ठीक है, लेकिन उन लोगों ने आपका साथ नहीं दिया। तो एक अकेलापन, एक उदासी भी आपके अंदर मुझे दिखाई दे रही है। आप मतलब को क्या हुआ है कि आपने जिंदगी में हमेशा दूसरों को भर भर के दिया, लेकिन जब आपको जरूरत थी ना गाइस, कोई आपके काम नहीं आया। सबने आपका साथ छोड़ दिया, आपका हाथ छोड़ दिया और आपको अकेला कर दिया। अगर ऐसे कुछ लोग यहाँ पर हैं, जरूर कमेंट करना कि आपके अपनों ने भी आपका साथ नहीं दिया है। आप जिनको अपना मानते हो, ठीक है, आप जिनको दिल में जगह देते हो, उन लोगों ने भी आपका साथ नहीं दिया। मे बी आपके घर वाले, आपके भाई, आपकी बहन, सबने आपका साथ छोड़ दिया जब आपके ऊपर बुरा वक्त आया। तो ये जो आपके जिंदगी में चल रहा था, फाइनेंशियली बहुत स्ट्रगल आप कर रहे थे, तो ये जो स्ट्रगल है अब आपका पूरी तरह से हट जाएगा, ठीक है। ये आपके गुड कर्मा का फल है। ईश्वर देख रहे हैं, ईश्वर आपके साथ न्याय करने वाले हैं, तो डरो मत, चिंता तो बिल्कुल ही मत करो आप। और क्या होगा देखते हैं।
किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी। कुछ लोग मुझे यहाँ पर ऐसे दिखाई दे रहे कि आपने जॉब के लिए भी बहुत ट्राई किया है लेकिन जॉब नहीं मिला है आपको। तो भगवान, शक्ति, जिस शक्ति को आप मानते हो वो कहते हैं कि आपको जॉब मिलेगा। आपने बहुत संघर्ष किया है जॉब के लिए भी। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं और कुछ लोग मुझे यहाँ पर ऐसे दिखाई दे रहे हैं कि आपने प्रमोशन के लिए ट्राई किया लेकिन आपको प्रमोशन नहीं मिला। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि कुछ हेल्थ का इशू भी हो सकता है, ठीक है, आ, कुछ छोटी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, आप उससे निजात पाना चाहते हो। हर किसी के लिए वो अलग अलग बात हो सकती है। तो ये अगर ऐसा कुछ है तो हेल्थ का इशू हो, चाहे फाइनेंशियल इशू हो, चाहे जॉब का इशू हो, नौकरी, सरकारी नौकरी पाना चाहते हो, जो भी लोग यहाँ पर है आपको वो फल मिलने वाला है कि आप उससे न, जो कुछ, जो कुछ भी प्रॉब्लम है उससे निजात पा जाओगे, ठीक है। और फायर ही फायर यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। आप में से कुछ लोग इतने ज़्यादा आकर्षक हो ना गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल। अगर लड़की हो तो इतनी खूबसूरत हो आप, अगर आप मानते भी नहीं हो खुद को खूबसूरत तो आप में इतना अट्रैक्शन है कि लोग आपकी तरफ एक खींचा चलाते हैं, उनको एक चुंबक लगते हो आप, इतना अट्रैक्शन आपके अंदर हो सकता है। आपकी पर्सनालिटी, जब आप बात करते हो ना लोग सुनते ही रहते हैं, इतने आकर्षक आप हो सकते हो, ठीक है। और क्या है, द एम्प्रेस, और कुछ बचा नहीं बोलने के लिए। <laughs> ओह my God, the empress की एनर्जी आपको पता है ना, सब कुछ जो आप चाहते हो जीवन में वो सब कुछ, चाहे रिश्तों के प्रॉब्लम हो, चाहे फाइनेंस के बारे में, घर हो, कार हो, जो कुछ भी आप ये लग्जरियस लाइफ जीना चाहते हो वो आपको सब कुछ मिलने वाला है। और यही आपके गुड कर्मा का रिजल्ट है। आपने जो अच्छे कर्म किए हैं उसके बदले में ईश्वर आपको सब कुछ प्रदान करना चाहते हैं, ईश्वर आपको सब कुछ देना चाहते हैं। चाहे वो आप घर की चिंता कर रहे हो, चाहे आप रिश्तों की चिंता कर रहे हो, चाहे आप ब्यूटी की चिंता कर रहे हो। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी कि ब्यूटीफुल होना चाहते हो, डेफिनेटली ये सब कुछ आपको मिलेगा जो आप चाहते हो, जो भी आपकी विश है, जो भी, ठीक है। इसमें ऐसा नहीं कि रिश्तों में कुछ खराबी आएगी, रिश्ते भी अच्छे बनेंगे, फाइनेंस भी आएगा, घर भी बनेगा, कार भी होगी, बंगला भी होगा। जो भी आपके सपने हैं वो धीरे धीरे अब पूरे होने वाले हैं। हम टाइम भी देखने वाले हैं, लेकिन द एम्प्रेस की जो एनर्जी यहाँ पर आई है तो गाइस कुछ बचा नहीं। जो शादी के लिए इंतजार कर रहे हो शादी होगी, ऐसे घर में होगी जहां पर सब कुछ होगा। बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी आ चुकी है द एम्प्रेस की एनर्जी। रानी बन के जियोगे, अगर आप एक लड़की है तो रानी बन के जियोगे अब, ठीक है। अगर आप एक लड़का है तो राजा बन के जियोगे। ये आपके अच्छे karmo ka fal है, ठीक है। एक और कार्ड निकालते हैं और फिर हम वक्त देखेंगे कितना वक्त लग सकता है। दी फुल, देखो गाइस आज तक आपने क्या किया है, कि बहुत ही ज्यादा केयरलेस बने हो आप, ठीक है। ईश्वर आपसे कहती है कि अब इसके आगे आपको सोच समझ कर डिसीजन लेना है, जल्दबाजी नहीं करनी है, ठीक है। आपको आपके अच्छे कर्मों का फल जरूर मिलेगा, ठीक है, लेकिन आपको जल्दबाजी नहीं करनी है। और मुझे कुछ लोग यहाँ पर ऐसे दिखाई दे रहे कि कोई लोग आपके आसपास ऐसे थे जो जल्दबाजी में आकर या गुस्से में आकर या नाराजगी में आकर कोई डिसीजन ले रहे थे और आपने उन लोगों को रोका है, आपने उन लोगों की भलाई के बारे में सोचा है और उन लोगों को उन बातों को करने से रोका है। दी वर्ल्ड का मतलब विश फुलफिलमेंट, दी वर्ल्ड और द एम्प्रेस की एनर्जी क्या बता रहे हैं कि आपकी सारी इच्छाएं भगवान ईश्वर पूरी करने वाले हैं, जो भी आपकी विश है। कुछ लोग मुझे यहाँ पर ऐसे भी दिखाई दे रहे कि आप दूसरे देश में जाना चाहते हो, आप दूसरे सिटी में जाना चाहते हो, आप आपके शिफ्ट होना चाहते हो, अगर ऐसा भी कुछ आपका सपना है तो ये बनने वाला है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे जो इंटरनेशनल कोई काम करना चाहते हो, डेफिनेटली होगा। ये आपके अच्छे कर्मों का फल है। आज आपको वो चीजें इम्पॉसिबल लगती है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर कोई चाहता है कि इंटरनेशनल काम हो जाए या वो किसी दूसरे देश में शिफ्ट होना चाहता है तो आज तो उसको बहुत इम्पॉसिबल लगता है, लेकिन ये काम बनने वाला है क्योंकि ईश्वर खुद आपको देना चाहते हैं वो सारी चीजें। दी वर्ल्ड की एनर्जी जो यहाँ पर आई है तो विश फुलफिलमेंट ही आया है, सारी इच्छाओं का पूरा होना यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस। तो डरने की, चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। कभी भी आपके कर्म खाली नहीं जाते हैं। अच्छे कर्म करो या बुरे कर्म करो, वो लौट कर, दुनिया गोल है, सब कुछ लौट कर आपके ही पास आएगा। ये जो आपने अच्छे कर्म किए हैं ये लौट कर आपके पास आएंगे, ठीक है। अब देखते कितना वक्त लगेगा, ठीक है, कितने वक्त तक आपको आपके अच्छे कर्मों का फल मिलने वाला है। गाइस, मुझे कुछ लोगों के लिए चार महीनों का वक्त दिखाई दे रहा है। इन चार महीनों में आपको थोड़ी एंजाइटी हो सकती है, थोड़ी परेशानियां आपको झेलना पड़ सकता है। और ज्यादा अगर आज भी आप प्रॉब्लम में है तो आने वाले चार महीनों में भी, आने वाले चार महीनों में भी कुछ छोटी-छोटी परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। लेकिन चार महीनों के बाद आपके जो गुड कर्मा है उसका फल आपको मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। बॉटम है सेवन ऑफ सोर्स। जिन लोगों ने भी आपके साथ धोखा किया है, जिन लोगों ने झूठ बोला है आपके साथ, फरेब किया है आपके साथ, उन लोगों को भी उनका कर्मा मिलेगा सात महीने बाद, चार महीने बाद, ठीक है। और देखते हैं, और कुछ लोग यहाँ पर अगर स्टूडेंट हो तो आपको पढ़ाई करनी चाहिए मन लगाकर, ठीक है, जरूरी हो गया है। एक कार्ड उछल कर आ चुका है। गाइस मुझे यहाँ पर चार से पांच महीने का वक्त दिखाई दे रहा है, फाइव ऑफ सोर्स। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि आपके शत्रु बहुत ज्यादा है, तो ये, ये जो अज्ञात शत्रु है, ये जो आपके पीठ पीछे आपकी बदनामी करते हैं, बुराई करते हैं, इससे भी आप निजात पाओगे, ठीक है। इन लोगों को भगवान सद्बुद्धि देंगे और इनको इनका बैड कर्मा भी मिल जाएगा, ठीक है। फाइव ऑफ सोर्स की एनर्जी बता रही कि बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि पांच महीनों के अंदर आपको आपके अच्छे कर्मों का फल मिल जाएगा। राशि है यहाँ पर लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई।
और क्या है, द चैरियट। कुछ लोगों के लिए तो बहुत ही जल्द गाइस, बहुत जल्द, मे बी सात हफ्तों के अंदर, सात महीनों के अंदर, ठीक है, बहुत जल्द आपको ये आपके अच्छे karmo ka fal मिलने वाला है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ ऐसी द्विधा परिस्थिति आपकी हो रही है, आपको मन को शांत रखना है। और देखो ये जो फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी यहाँ पर आई है, आप भगवान को प्रे कर रहे हो ना, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं, रातों की नींद आपकी उड़ चुकी है, कोई परेशानी आपके मन में ज्यादा है और आप भगवान को प्रे कर रहे हो कि भगवान इस परेशानी से निकालो बाहर, आपकी सुन रहे हैं भगवान, डेफिनेटली सुन रहे हैं। और चार महीने के अंदर, पांच महीने के अंदर और कुछ लोगों के लिए सात महीने के अंदर आपको आपके गुड कर्मा का फल मिलने वाला है। तो निश्चिंत हो जाइए और ज़्यादा अच्छे कर्म कीजिए ताकि आगे जाकर आपको और ज़्यादा उसका फल मिले, ठीक है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।